एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं अपने YouTube channel Study With Deepa Saini में। गाइस, आज की क्लास में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से करिएगा इन क्वेश्चंस को। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे बड़ा वृत्त है। वृत्त यानी सर्कल, सबसे बिगेस्ट जो सर्कल है वो कौन सा है? आर्कटिक विषुवत वृत्त, कर्क रेखा, मकर रेखा। तो इसका आंसर तो I know कि सबको पता ही होगा कि हमारी जो पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी का सबसे बड़ा सर्कल कौन सा है जो कि हमारी पृथ्वी को दो भागों में बांटता भी है। तो राइट आंसर रहेगा विषुवत वृत्त, ठीक है, इक्वेटर जिसे आप इंग्लिश में कहते हो, विषुवत वृत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर धातु व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है? Johannesburg, London, New York, Singapore. आपको बताना है कि धातु व्यापार का, धातु जहाँ पर धातुओं का व्यापार बहुत ज़्यादा होता है तो पूरा सेंटर पॉइंट है, ऐसी कौन सी सिटी है? तो राइट आंसर रहेगा लंदन, ठीक है, जो कि यूरोप कॉन्टिनेंट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भू शून्य ग्राउंड जीरो, इंग्लिश में इसे कहते हैं ग्राउंड जीरो, निम्न में से कहाँ है? ग्रीनविच सिटी में, न्यूयॉर्क सिटी में, इंदिरा पॉइंट में या श्रीहरिकोटा में? तो राइट आंसर रहेगा न्यूयॉर्क सिटी में पड़ता है, यूएसए के अंदर ग्राउंड जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, न्यू ब्रिटेन और न्यू आयरलैंड निम्न में से किस देश के भाग हैं? USA, Canada, Australia, Papua New Guinea. तो ध्यान रखना गाइस, ये आपके पपुआ न्यू गिनी के पार्ट हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में पड़ता है ना पपुआ न्यू गिनी, उसके पार्ट में आते हैं न्यू ब्रिटेन और न्यू आयरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस इलाके को बाइबिलीय गार्डन ऑफ ईडन माना जाता है? मृत सागर को, दक्षिणी इराक की कच्छ भूमि को, नील घाटी को, कांगो घाटी को। तो राइट आंसर रहेगा दक्षिणी इराक की कच्छ भूमि को बाइबिलीय यानी गार्डन ऑफ ईडन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेल्गोलैंड निम्न में से किस देश का द्वीप है यानी आइलैंड है? Helgoland, Britain, Germany, USA, Indonesia. तो राइट आंसर है इसका ब्रिटेन। ब्रिटेन का आइलैंड है हेल्गोलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसार की सबसे बड़ी कंक्रीट संरचना माने जाने वाला Three Gorges Dam, Three Gorges Dam निम्न में से किस देश में है? थ्री गोर्जेस डैम ये एक कंक्रीट संरचना वाला डैम है, बांध है, किस कंट्री में है? चीन, ताइवान, मलेशिया, थाईलैंड। तो राइट आंसर है चीन। चीन के अंदर पड़ता है ये थ्री गोर्जेस डैम।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है, वह अभिन्न अंग है नॉर्वे का, उत्तरी अमेरिका का, डेनमार्क का, कनाडा का। तो राइट आंसर रहने वाला है जो आपका ग्रीनलैंड है। अगर हम इसको बात करें ज्योग्राफिकल तौर पर तो ये पार्ट आता है नॉर्थ अमेरिका का, बट अगर हम बात करें कि भाई पॉलिटिकल तौर पर ये किसका पार्ट है, तब राइट आंसर रहेगा आपका डेनमार्क। तो यहाँ पर हम किसका, क्या आंसर डालेंगे, डेनमार्क ही डालेंगे, ठीक है। तो ये जो ग्रीनलैंड है ये आपका डेनमार्क का पार्ट आता है। डेनमार्क यूरोप में पड़ता है, यूरोप कॉन्टिनेंट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रेड क्लिफ लाइन निम्न में से किन देशों के बीच है? भारत और बांग्लादेश, भारत और भूटान, भारत और चीन, भारत और पाकिस्तान। तो राइट आंसर रहने वाला है गाइस भारत और पाकिस्तान, ठीक है गाइस। तो ध्यान रखना, इसका राइट आंसर रहेगा भारत और पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पर हमें बताना है कौन सी आपकी जो सिटी है किस नदी के किनारे पर है। तो देख लेते हैं, बैंकॉक, बैंकॉक पड़ता है गाइस आपका चाओ फ्रेया रिवर के किनारे पर, ठीक है। बैंकॉक पड़ता है चाओ फ्रेया। संघाई पड़ता है आपका हवांगपू, हवांगपू रिवर पर। ड्रेसडेन पड़ता है एल्बे रिवर पर और मॉन्ट्रियल पड़ता है सेंट लॉरेंस रिवर पर। तो ऑप्शन ए इज राइट रहेगा। ए का three Bangkok Chao Phraya, B Shanghai Huangpu, Dresden पड़ेगा एल्बे पर, मॉन्ट्रियल पड़ेगा सेंट लॉरेंस पर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मैकमोहन रेखा द्वारा अलग किए जाने वाले देश हैं। मैकमोहन रेखा किन्हें आपस में अलग करती है? अफगानिस्तान और पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश और भारत, चीन और भारत, पाकिस्तान और भारत। तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा चीन और भारत के बीच है मैकमोहन लाइन, ठीक है। मैकमोहन की अध्यक्षता में ही ये इस लाइन को फाइनल किया गया था, इसीलिए इसे मैकमोहन रेखा कहा जाता है, भारत और चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत ने निम्न में से किस क्षेत्र से सीख कर तंबाकू, कसावा और अनानास की खेती करना शुरू किया था? तो भाई भारत ने तंबाकू की खेती, टैपियोका की और अनानास की खेती करना किस कंट्री से सीखा था? पुर्तगाल, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, चीन। तो राइट आंसर रहेगा पुर्तगाल। राइट आंसर क्या रहेगा? पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से वह कौन सा राज्य है जो गेहूं की खेती नहीं करता? गेहूं की खेती नहीं करता, कर्नाटक, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु। तो गाइस you know that सर्दियों में तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर मानसून के दौरान बहुत ज़्यादा वर्षा होती है और आपके गेहूं को इतना ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता, उसको तो नॉर्मल काम चल जाता है 50 से 75 सेंटीमीटर की वर्षा में ही। तो तमिलनाडु में सर्दियों में काफ़ी वर्षा होती है, तो इसीलिए तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जहाँ पर गेहूँ नहीं बोया जाता। बाकी पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, इन तीनों ही स्टेट में गेहूं की खेती की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आकाश गंगा यानी मंदाकिनी सबसे पहले किसने देखी थी? गैलीलियो ने, मार्टिन रिमट ने, मार्कोनी ने, न्यूटन ने। तो गाइस इसका राइट आंसर रहेगा गैलीलियो ने, ऑप्शन नंबर ए। गैलीलियो ने ही आकाश गंगा मंदाकिनी को सबसे पहले देखा था, जो कि हमारी क्या है, गैलेक्सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गाइजर यानी गीजर एक जल स्रोत होता है जो निरंतर पानी फेंकता है, रुक रुक कर पानी फेंकता है, नियमित अंतराल पर पानी और फिर आपका वाष्प दोनों ही फेंकता है, केवल भाप फेंकता है। तो राइट आंसर रहेगा गीजर उसे कहते हैं जो नियमित अंतराल पर जल और वाष्प दोनों ही फेंकता है। तो option number C is right. Next question आता है, दो समुद्रों को जोड़ने वाले पानी के संकीर्ण, संकीर्ण मीन्स आप सेलो, सेलो तो नहीं, नैरो कह सकते हो, नैरो विस्तार को कहते हैं, यानी एक पतला सा जो रास्ता होता है दो समुद्रों को जोड़ने वाला, उसको क्या कहते हैं? खाड़ी, प्रायद्वीप, स्थल संयोजक, जल डमरू मध्य। तो इसका राइट आंसर रहेगा जल डमरू मध्य। देखो जल यानी जल के बीच डमरू है, कोई जल के बीच एक डमरू मध्य में ही है, इस तरीके से आप याद कर सकते हो, जल डमरू मध्य। ठीक है, वाटर स्ट्रेट भी कहते हैं इसे, लैंड स्ट्रेट भी कह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मोहोरोविसिक मोह अशांतता यानी मोहोरोविकिक जो विसिक आपकी डिसकंटिन्यूटी है वो किसे किसे अलग करती है? इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ का है ये क्वेश्चन। बाह्य क्रोड और मेंटल को, आंतरिक और बाह्य क्रोड को, सीमा और निफे को, भूपट्टी और मेंटल को। तो राइट आंसर रहेगा गाइस ऑप्शन नंबर डी, आपकी क्रस्ट और मेंटल को अलग करती है मोहोरोविसिस डिसकंटिन्यूटी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूर्य के वर्णमंडल में गैसों के तूफान दिखाई देते हैं, कब दिखाई देते हैं वर्णमंडल में? वर्णमंडल यानी आपका जो क्रीट और कोरोना वाला पार्ट है, कोरोना वाला, उसके आसपास वाला एरिया, चक्रवात के दौरान, प्रति चक्रवात के दौरान, चंद्र ग्रहण के दौरान, सूर्य ग्रहण के दौरान। तो राइट आंसर रहेगा सूर्य ग्रहण के दौरान। जब सूर्य ग्रहण होता है तभी सूर्य के वर्णमंडल में गैसों के तूफान दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा भूमंडलीय पवन का उदाहरण नहीं है? मानसून, व्यापारिक पवन, थल समीर और समुद्र समीर, चीनूक। तो राइट आंसर रहने वाला है गाइस इसका। देखो भूमंडलीय पवन जो आपकी एक तरह एक तरीके की आपकी ये परमानेंट विंड है, और व्यापारिक पवन तो परमानेंट है, ठीक है, तो ये तो ऑप्शन में होगा ही नहीं। चिनूक ये भी अगर हम बात करें तो ये आपकी आ, मानसून भी हर साल आता ही है, थल समीर और समुद्र समीर भी चलती है। चिनूक आपकी एक लोकल विंड है, क्या है? लोकल है, यानी मौसमी पवनें हैं, किसी मौसम के दौरान ही चलती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा चिनूक।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यदि किसी स्थान के टेम्परेचर में सहसा वृद्धि हो जाए तो आपकी आपेक्षिक आर्द्रता कैसी होएगी, यानी आपकी जो ह्यूमिडिटी है वो कैसी होगी अगर किसी एरिया का टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए, बढ़ेगी, घटेगी, स्थिर रहेगी या घटती बढ़ती रहती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा गाइस घटती बढ़ती रहती है। ठीक है, सापेक्षिक आर्द्रता, आपेक्षिक आर्द्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह महाद्वीप कौन सा है जहाँ टुंड्रा प्रकार की जो जलवायु है वो नहीं पाई जाती? यूरोप, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका। तो गाइस यूरोप के उत्तरी पार्ट में भी टुंड्रा जलवायु है, एशिया में भी जो साइबेरिया वाला पार्ट है वहाँ पर टुंड्रा है, उत्तरी अमेरिका में भी कनाडा वाले पार्ट में टुंड्रा क्लाइमेट देखने को मिलती है, बट अफ्रीका में टुंड्रा क्लाइमेट कहीं पर भी नहीं है, आपका गर्म रहता है अफ्रीका, एक उष्ण महाद्वीप के नाम से जाना जाता है अफ्रीका कॉन्टिनेंट। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, माइका निम्नलिखित शैलों के कौन से एक युग्म में पाया जाता है? देखते हैं, स्लेट, बालू पत्थर, सिस्ट, नाइस, चूना पत्थर, बालू पत्थर, शैल, चूना पत्थर। तो जो सिस्ट और नाइस जो चट्टानें होती हैं इनमें पाया जाता है आपका माइका यानी अभ्रक। ठीक है, माइका यानी अभ्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? आपको राइट कथन चूज करना है। लावा और मैग्मा के बारे में है। लावा और मैग्मा दोनों में गैस होती हैं, न तो लावा में गैस होती है ना मैग्मा में। मैग्मा में गैस होती है परंतु परंतु लावा में नहीं, लावा में गैस होती है परंतु मैग्मा में नहीं। तो गाइस एक बात ध्यान रखना, जब हमारा मान लो ये हमारा सरफेस है और इसके अंदर जब तक ये आ, रहेगा लिक्विड पदार्थ तो वो आपका मैग्मा कहलाएगा, और जैसे ही सरफेस पर बाहर आके ये बहने लगता है तब इसे लावा कहते हैं। और जब भी आपका मैग्मा अर्थ के अंदर से बाहर आता है तो उसके साथ बहुत सारी गैसें होती हैं, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड और भी हाइड्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस, तो बहुत सारी गैसें होती हैं। और जब वो बाहर आ जाता है तब उसके सारी गैसें रिलीज़ हो जाती हैं, तो लावा में कोई भी गैस नहीं होती। तो ऑप्शन सी इज़ करेक्ट. ठीक है, आपके मैग्मा में गैसें होती हैं, लावा में कोई भी गैस नहीं होती। Option C is correct. Next question आता है, पठार की सतलाकृति आदर्श है खेती के लिए, वानिकी के लिए, खनन के लिए, जल विद्युत के लिए। तो राइट आंसर रहेगा जल विद्युत के उत्पादन के लिए जो प्लेट्यू होते हैं वो बेस्ट होते हैं, क्योंकि उनका जल्दी से अपरदन होता नहीं है, स्ट्रॉन्ग होते हैं और जिस वजह से पानी ऊंचाई से ईजिली गिर जाता है और टरबाइन वगैरह लगा के पानी से बिजली बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सी आग्नेय शैल है? चूना पत्थर, ग्रेनाइट, आपका मार्बल, स्लेट। तो देखो मार्बल आपकी एक, अगर हम बात करें तो चूना पत्थर से मार्बल बनता है, तो मार्बल आपकी एक रूपांतरित चट्टान है, मेटामॉर्फिक रॉक्स है। स्लेट भी आपकी मेटामॉर्फिक रॉक है, चूना पत्थर आपकी अवसादी चट्टान है। यहाँ पर जो ग्रेनाइट है, granite is a important part of आग्नेय शैल और टाइप ऑल्सो, तो ये एक टाइप है आग्नेय चट्टानों का।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? अब अब हमारा जो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ग्लेशियर पिघल रहे हैं, हमारा पूरा क्लाइमेट सिस्टम चेंज हो रहा है, तो इसका प्रमुख रीज़न क्या है? वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि, औद्योगिक गैसों का उत्सर्जन, धूल में वृद्धि, पादप आवरण में परिवर्तन। तो गाइस इसका राइट आंसर रहेगा वायुमंडल में जो सी ओ टू है उसकी मात्रा बढ़ रही है और इसी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी गैस होती है जो अपने अंदर टेम्परेचर को आने तो देती है बट उस टेम्परेचर को फिर रिलीज़ नहीं करती, जिससे जिस एरिया में सी ओ टू की मात्रा अधिक होगी वहाँ पर आपका टेम्परेचर नॉर्मली बढ़ता चला जाएगा, समझ रहे हो। और उसके साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड हम सभी गैसों में सबसे भारी गैस है। ये दोनों ही क्वेश्चंस एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो option A is correct. Next question आता है, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र, मंगल, पृथ्वी, शनि। देखो बुध यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है पर बच्चे बुध लगाते हैं। बुध सूर्य के निकट है बट बट वो सबसे गर्म ग्रह नहीं है। सबसे गर्म ग्रह शुक्र है। क्यों? क्योंकि शुक्र ग्रह में सी ओ टू गैस की मात्रा बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और मैंने अभी आपको रीजन समझाया कि जहाँ सी ओ टू ज़्यादा होगी वहाँ अपने आप टेम्परेचर भी अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत किस प्रोसेस में है, किस प्रक्रिया में है? फोटो इलेक्ट्रिक उत्सर्जन, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, तापायनी उत्सर्जन। तो नाभिकीय संलयन क्रिया द्वारा सूर्य में हाइड्रोजन और हीलियम गैस आपस में विस्फोट होता रहता है उनके तत्वों में, और जिस वजह से सूर्य की ऊर्जा बनी रहती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में सबसे पहला कॉटन मिल यानी कपड़े का मिल निम्न में से किस शहर में स्थापित किया गया था? सूरत, बम्बई, मुंबई, अहमदाबाद, कोयम्बटूर। तो गाइस मुंबई के अंदर अठारह सौ चौवन में नाना भाई कावस जी ने सबसे पहले भारत में सूती कपड़े या पहली कॉटन मिल को स्थापित किया था अठारह सौ चौवन मुंबई में। ठीक है, अहमदाबाद में गुजरात में हुआ था, अहमदाबाद में सबसे पहली सूती कपड़े की मिल गुजरात के अंदर, समझ रही हो। तो भारत की सबसे पहली मिल मुंबई अठारह सौ चौवन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से भारत का वह राज्य कौन सा है जो सल्फर के उत्पादन में आगे है? असम, हरियाणा, पंजाब, तमिलनाडु। तो सल्फर के उत्पादन में हमारा हरियाणा ही सबसे आगे है, तो राइट आंसर रहेगा दूध दही का खाना है हमारा हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, असम राज्य का नाम उस जनजाति पर रखा गया था जिसने उस क्षेत्र को जीता था, यह कबीला कहाँ से आया था? असम राज्य से रिलेटेड है, तिब्बत से, मंगोलिया से, बर्मा या म्यांमार से, श्याम या थाईलैंड से। तो गाइस इसका राइट आंसर रहेगा तिब्बत से। ठीक है, तो ये कबीला आपका तिब्बत से आया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से वह कौन सी रिवर है जो एक रिफ्ट वैली से होकर बहती है? गोदावरी, नर्मदा, कृष्णा, महानदी। बार बार एग्जाम में रिपीटेड होने वाला क्वेश्चन, और आई थिंक इसका आंसर अब तो सब बच्चे जानते होंगे। नर्मदा और ताप्ती भारत की दो ऐसी रिवर्स हैं जो रिफ्ट वैली में से होकर बहती हैं, ठीक है। और ये दोनों रिवर आपकी डेल्टा भी नहीं बनाती, नर्मदा और ताप्ती दोनों की दोनों जवारनद मुख बनाती हैं, यानी एक्चुरी बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नदियों और उन शहरों का नाम मेल कीजिए जहाँ पर वे बहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं हम राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो सबसे पहले रोटरडम, रोटरडम राइन रवि के, राइन नदी के किनारे पर है। पेरिस की बात करें, पेरिस आपका सेन नदी के किनारे पर है। बूडापेस्ट, बूडापेस्ट डेन्यूब नदी के किनारे पर है और वॉशिंगटन पोटोमैक रिवर के किनारे पर है। तो ऑप्शन सी इज राइट. ए का थ्री, बी का वन, सी का फोर एंड डी का टू, ठीक है। तो सारे ये सिटीज़ और इनके रिवर्स के नाम आपको याद होने चाहिए। D triple X B S B में ज़्यादातर क्वेश्चंस इसी तरीके के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रकाश स्तंभ में बहुत तेज प्रकाश किस प्रयोजन से होता है? नंबर वन, प्रकाश स्तंभ में तेज प्रकाश किस प्रयोजन से होता है? देख लेते हैं। नंबर वन आता है, भीड़ वाले महानगरों में रात में यातायात जाम होने पर मार्गदर्शन करना या जाम हटाना, यानी भाई आपका ट्रैफिक जाम है बड़ी बड़ी सिटीज़ में, वहाँ पर जाम हटाने के लिए। दूसरा, धार्मिक स्थानों में रात में जो भीड़ इकट्ठा हुई है उसका मार्गदर्शन करना, उसकी सहायता करना आपके रिलीजियस एरिया में। रात में आने वाले युद्ध पोतों को बंदरगाह का स्थान बताना, या समुद्र में विभिन्न दिशाओं से जो जहाज आ रहे हैं उनका मार्गदर्शन करना, उन्हें चेतावनी देना। तो गाइस, जो प्रकाश स्तंभ में तेज प्रकाश का यूज किया जाता है वो समुद्रों में विभिन्न दिशाओं से जो जहाज आ रहे हैं उनको रास्ता दिखाने के लिए किया जाता है, उन्हें चेतावनी देने के लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से शीतल महासागरीय धारा कौन सी है? यानी आपको ठंडी जल धारा बतानी है। हम्बोल्ट धारा, ब्राजील धारा, आयोशिवो धारा, कैनारी धारा। तो ये जो कैनारी धारा है ये एक ठंडी धारा है, अफ्रीका के पश्चिमी तट पर पड़ती है, उत्तर की ओर से आती है, ठीक है। तो कैनारी जो करंट है ये आपकी एक कोल्ड ओशियन करंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा ज्वालामुखी मैक्सिको में है? कोलिमा, पुरासे, सेमेरू, इटना। तो राइट आंसर रहेगा कोलिमा। कोलिमा जो आपका ज्वालामुखी है वो मैक्सिको आपकी सिटी में पड़ता है, मैक्सिको कंट्री में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? Ten degree channel, great channel, Bengal की खाड़ी, अंडो अंडमान सागर। तो राइट आंसर रहेगा ten degree channel. Ten degree channel के द्वारा अंडमान द्वीप और निकोबार, निकोबार द्वीप दोनों को एक दूसरे से अलग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देशों के निम्नलिखित सेटों में से किसको देशों के निम्नलिखित सेटों में से किसको गोल्डन कैसेट कहा जाता है? गोल्डन कैसेट संसार में सबसे विशालतम अफीम उद्योग कौन सी तीन कंट्रीज आती हैं? Myanmar, Laos, Thailand, Afghanistan, Iran, Iraq, Afghanistan, Pakistan, Iran और म्यांमार, मलेशिया, थाईलैंड। तो गाइस ध्यान रखना, जो आपके ये अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान वाली बेल्ट है, यही संसार में सबसे ज़्यादा या विशालतम अफीम उद्योग चलाती है, तो इन्हें ही गोल्डन कैसेट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एशिया में वनों उन्मूलन का मुख्य कारण है कृषि, अत्यधिक मृदा अपरदन, बाढ़ें, सड़कों का निर्माण। तो राइट आंसर रहेगा भारत, अगर एशिया की बात करें तो वनों उन्मूलन यानी वनों की अधिकतर कटाई का प्रमुख कारण एग्रीकल्चर है, खेती बाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस देश को कट फ्लावर्स में भूमंडलीय व्यापार का केंद्र कहा जाता है? नीदरलैंड, जर्मनी, जापान, कोलंबिया। तो इसका राइट आंसर रहेगा जर्मनी को भूमंडलीय व्यापार का हब या केंद्र कहा जाता है। तो गाइस हमने यहाँ पर आज की वीडियो में 40 क्वेश्चंस किए हैं और ये 40 के 40 क्वेश्चंस अच्छे लेवल के हैं और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियोस अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना अगर न्यू हो तो मेरे चैनल पर, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye, see you.